हेलो सुडेंट्स वालकम टू शिक्षायंद्र मैं पर्मानमीर आपके लिकर आया हूँ आज एको नया सेशन क्वेश्चन के साथ यानि कि लास्ट सेशन में जो हमने पढ़ाता अपना पार्टनर्स कापिटल काउंट मेथड्स पढ़े थे उन्हे पर बेज आज हम वाले है और बहुत ही मस्यदार क्वेश्चन हुए आईए दिखते हैं कैसे क्लों करिणे और किस तरह करने वाले है चली चुलू करते है वारे पास पहला फैसे पार्ज देखें When decision है आज और आज़ और कल आज और आर 작ा आर पार्टनर्नर्स in the ratio of 3 to 2, they have capitals of Rs. 5,00,000 and Rs. 3,50,000 respectively. तब इंटर्स on capital विल प्रवाइट पर नम यानि की जो इंटर्स on capital कितना विटे? 8% पर नम. Salary given to aaj Rs. 60,000 and kal Rs. 2,000 per month. Commission is to be provided at 5% on net profit to kal. Before charging such commission, their points were Rs. 90 and 60 on which interest was charged at 12% per month. The net profit, prepared profit and loss appropriation account and partners capital account. इस question में एक चीज़ तो साफ है कि यह कहीं भी इसमें fix account के बारे में कोई mention नहीं है. यानि कि हमें जो follow करना है वो fluctuating capital account method follow करना कि यहां पर कहीं भी fix का नाम नहीं लिया question नहीं और नहीं हमसे prepare करने के लिए मांगा है current account और नहीं हमें current account के balance is given है. तो यानि कि इस case में आप fluctuating capital account method को use करेंगे. तो आईए देखते हैं calculations को मैंने यहां पर already solve करके रखा हुआ है question for the time save. तो देखिए सबसे पहले क्या है profit and loss कितना है 5,55,500 रुपय अपना by profit and loss आया जेगा है यहां पर यह आपने show कर दिया 5,55,500 रुपया आगया इसके बाद question ने काम से उनकी capital है पांच लाग और तीन लाग पचास जार उस पर 8% का interest rate है तो 8% of 5,40,000 8% of 350,000 28,000 the total will be 68,000 रुपीज so interest in capital कितना होगे दोनों का 68,40 आज and 24, sorry 28 कल 68 interest in capital उसके बाद question ने का काम से salary partners की आज की और कल की 60,000 है आज यहनी per annum साल की है तो 60,000 बट जो कल partner है उसकी 2,000 per month given है so 2,000 per month कितनी हो जाएगी पेटे 24 the total will be 84,000 ठीक है इसके बाद question हमसे कहता है commission ने नहीं है किसको partner कल को तो before charging such commission आपको हमने जब commission पढ़ाया था तो हमने दो चीज सिखाई थी commission निकालते वक्त के या तो before charging such commission बोलेगा question या कहेगा after charging such commission तो इस question में यहां पर question कहता है before charging such commission that means आपको सीधा-सीधा 5% of net profit आपको निकाल देना है आपकी commission आ जाएगी देखिए 5,55,500 का 5% कितना होगे बिटे 27,775 रुपीज 27,775 रुपे आपकी क्या होगई commission आफ कल यह आपने यह एंट्रे कर दी इसके बाद आपने इंट्रस और राइंग चार्ज किया 90,000 है 60,000 पे अलो हाविया हाविया अच्छा ठीक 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 इंट्रस और राइंग चार्ज करना है आपको कितना परसेंड है 12 परसेंट इन ड्राइंग सा 90,000 और 60,000 रुपीज इस पर 12 परसेंट परनाम के रेट से आप चार्ज करेंगे आपको बताया हुआ है अगर ड्राइंग के बारे में कोई टाइम गीवन नहीं है कि इस इस स्पेसिफिक डेट को इस स्पेसिफिक मंत में इस इस स्पेसिफिक क्वार्टर में उसने बिड्रॉ किया है अगया और for 6 month average तो interest on drawing आया आज का 5400 और कल का कितना आएगा 3600 on 60,000 at 12% पर नव for 6 month average period आगया यह हमने total किया यह आगया इस में से interest on drawing salary commissions को less किया profit कितना आगे बिटे 348725 इस profit को as per ratio 3 to 2 हम इसको divide कर देंगे दोनों partners में और वो आएगा आपका 238835 153,890 रुपीज यह आगया इनका दोनों का profit अब यह तो हम पहले भी कर चुके profit loss operation account पहले भी questions किये वे important जो है वो next slide पर आपका partners capital account जी यहां यह important है यहां पर देखिए आपने अभी पिछले उसमें यहां पर जो profit लिखा उसके बाद इंट्रेशन capital दी यह इंट्रेशन capital कहां जाएगी यहां पर यहां पर यहां गया 40 28 आज का 40,000 सा 8% of 5 lakh and कल का 28,000 8% of 3 lakh 50,000 यह यहां पर आगए 28,000 ठीके इसके बाद क्या है सेलरी थी आज की थी 60,000 पर आनाम वो 60 यहां आ गई and 24,000 आई कल की क्योंकि 2,000 पर मन थी तो 24,000 कमिशन जो थी हमारी कल की वो कितनी थी 5% on net profit थी तो 5% कहा आ गई वह 5% हमारी यहां आ जाएगी 27,775 रुपीज ऑप कल कमिशन कमिशन ठीक है इसके बाद उनकी रॉइंग थी 90,000 60,000 वो यहां पर आ गई इन पर 12% का इंटरस्ट था विज शिक्स मन्त एवरेज तो वो कितना आ गया 5400 3600 यह लिख दिया आपने इसके बाद जो profit distribute फिए था आप अनकी 302 की रेशियो वो प्रॉफिट को आप यहां पर फोग कर देंगे उसके बाद इनका टोटल करेंगे यह तोटल आ गया इस टोटल से एक करेंगे यह डिजगे करेंगे इसम उनकी salary partners की, partners की commission और partners का share of profit, credit side में, उनकी drawings, interest on drawing, share of loss अगर होगा तो यहाँ जाता है, वो यह debit side मार जाएगा, credit side में से debit side minus कर देंगे, balance ही जा जाते हैं, उनको balance CD कह देते हैं, account close हो जाता है आपका, यह था आपका fluctuating capital account method, मिलते हैं next session में, next video में, this way हम सेखेंगे, fixed capital account method, अब तक के लिए, thank you